Good morning friends, welcome to koundalviews YouTube channel. स्वागत है आपका मेरी आज की इस न्यू वीडियो में, जिसमें हम बात करने वाले हैं CSIR AMPRI की तरफ से निकाली गई जॉब अपडेट के बारे में। AMPRI यानी कि advance material process research institute की तरफ से रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आउट किया गया है वेरियस वैकेंसीज के लिए। यहाँ पे जो वैकेंसीज रहने वाली हैं उसके लिए डिग्री डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, फॉर्म को अप्लाई कैसे करना है, सारा डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। वीडियो को एंड तक वॉच करें और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। डेली ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट आपको प्रोवाइड की जाती हैं इस चैनल पर ऑफिशियल नोटिस के साथ में। तो इसी के साथ में आज की इस वीडियो को करते हैं शुरू। बात करें यहाँ पे इनके ऑफिशियल नोटिस की, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये CSIR advance material and process research institute की तरफ से निकाला गया ऑफिशियल नोटिस है, जो कि council of scientific and industrial research की तरफ से निकाला गया है। बात करें इनके एडवर्टाइजमेंट नंबर की, यहाँ पे आप इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर देख सकते हैं। आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर भी विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर भी आपको इनका एडवर्टाइजमेंट नंबर मिल जाएगा, वहाँ से भी आप इसका ऑफिशियल नोटिस डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे जो वैकेंसीज रहने वाली हैं प्रोजेक्ट स्टाफ की रहेंगी, जिसमें से ये सारी वैकेंसी जो रहेंगी आपकी प्योरली टेम्परेरी बेसिस पे रहने वाली हैं। उसके अलावा बात करें यहाँ पे नेम ऑफ द प्रोजेक्ट जो आपका रहेगा उसके लिए जो वैकेंसीज रहेंगी, पोजीशन आपकी यहाँ पे दी गई है, पोस्ट कोड आपको यहाँ पे दिया गया है। उसके अलावा क्वालिफिकेशन जो रहेगी आपको यहाँ पे मेंशन की गई है और जो टेन्योर रहेगा यहाँ पर आपको दिया गया है, अपर एज आपको यहाँ पे रहेगी, रिमोनरेशन जो आपको रहेगा वो आपको यहाँ पे दिए गए हैं। बात करें यहाँ पे प्रोजेक्ट नेम की, डेवलपमेंट ऑफ ग्रेविटी के लिए यहाँ पे जो प्रोजेक्ट रखा गया है इसमें आपका प्रोजेक्ट असिस्टेंट की पोस्ट रहेगी, बीएससी केमिस्ट्री, बायोकेमिस्ट्री। उसके अलावा यहाँ पे डिजायरेबल जो क्वालिफिकेशन रखी गई है, preference will be given to the candidate with experience in chemical synthesis के लिए यहाँ पे रखा गया है। जिसके पास भी यहाँ पे केमिकल सिंथेसिस का एक्सपीरियंस है उसको यहाँ पे प्रेफरेंस दी जाएगी। उसके अलावा फ्रेशर कैंडिडेट भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एंड यहाँ पे जो यहाँ पर आपकी टेन्योर रहेगा वन ईयर्स का रहेगा। उसके अलावा आपका यहाँ पे प्रोजेक्ट पे डिपेंड करता है, अगर आपका यहाँ पे प्रोजेक्ट एक्सटेंड होता है तो आपको यहाँ पे जो वो आपका टेन्योर भी एक्सटेंड कर दिया जाएगा। अपर एज यहाँ पे फिफ्टी ईयर्स रहेगी, स्टाइफंड आपको यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड प्लस यहाँ पे आपका एच आर ए रहेगा। उसके अलावा अगर आपको थ्री इयर्स का यहाँ पे एक्सपीरियंस है तो यहाँ पर आपको फिफ्टीन परसेंट का इंक्रीमेंट दिया जाएगा। उसके अलावा बात करें नेक्स्ट पोस्ट की, जो कि आपका डेवलपमेंट ऑफ ग्रेविटी यहाँ पे ऑपरेटिव डोमेस्टिक वाटर फिल्टर के लिए यहाँ पे प्रोजेक्ट जो रहेगा इसमें प्रोजेक्ट एसोसिएट वन की वैकेंसी रहेगी।
मास्टर डिग्री यहाँ पे होनी चाहिए आपकी केमिस्ट्री में। उसके अलावा बैचलर डिग्री आपने कर रखी है केमिकल इंजीनियरिंग में तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। डिजायरेबल क्वालिफिकेशन आप यहाँ पे खुद से देख सकते हैं, यहाँ पर आपको दी गई है। उसके अलावा जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन रहेंगी वो मैं आपको सारी यहाँ पे बता दूंगा, बट यहाँ पे डिजायरेबल वाली आप खुद से रीड यहाँ पे कर सकते हैं। इनिशियल वन ईयर्स का आपका टेन्योर रहने वाला है, उसके लिए थर्टी फाइव एज यहाँ पे रखी गई है। Thirty one thousand plus H R A आपको यहाँ पे सैलरी दी जाएगी। उसके अलावा बात करें यहाँ पे जिन कैंडिडेट ने गेट क्वालिफाई कर रखा है, यूजीसी नेट क्लियर कर रखा है, उन्हें यहाँ पे थर्टी वन थाउजेंड दिए जाएंगे एंड ट्वेंटी फाइव थाउजेंड दिए जाएंगे प्लस एच आर ए, जिन्होंने यहाँ पे गेट क्लियर नहीं किया हुआ है। उसके अलावा यूजीसी नेट क्लियर नहीं किया हुआ है। जिन कैंडिडेट ने ये दोनों एग्जाम क्लियर किए हैं, ये दोनों में से एक भी एग्जाम क्लियर किया है, तो वो आप यहाँ पे thirty one thousand plus H R A आपको यहाँ पे सैलरी दी जाएगी। नेक्स्ट पोस्ट रहेगी डिज़ाइन डेवलपमेंट एंड ऑप्टिमाइजेशन में, यहाँ पे वन वैकेंसी रहेगी प्रोजेक्ट एसोसिएट वन की। यहाँ पर भी मास्टर डिग्री आपकी इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन में होनी चाहिए। उसके अलावा यहाँ पर बीटेक बैचलर इंजीनियरिंग कर रखी है अपने इलेक्ट्रॉनिक्स में। उसके अलावा यहाँ पे ईसीई में इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपका थर्टी फाइव एज रहेगी, बाकी सैलरी यहाँ पर भी आपकी सेम रहने वाली है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। नेक्स्ट आपका जो प्रोजेक्ट रहेगा डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट ऑप्टिमाइजेशन के लिए रहेगा। यहाँ पर आप प्रोजेक्ट नंबर देख सकते हैं एंड यहाँ पे प्रोजेक्ट आपकी जो एसोसिएट वन की वैकेंसी रहेगी, एक वैकेंसी रहेगी। उसके अलावा यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन रखी गई है, मास्टर डिग्री आपकी होनी चाहिए केमिस्ट्री फिजिक्स में, मटेरियल साइंस में, बैचलर इंजीनियरिंग बीटेक अगर आपने कर रखी है मेट्रोलॉजी मटेरियल साइंस में, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, सिविल इंजीनियरिंग में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। आपका यहाँ पे सैलरी जो रहेगा वो आपका यहाँ पे सेम रहेगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, एंड एज भी आपकी थर्टी फाइव यहाँ पे रहेगी। नेक्स्ट आपका जो प्रोजेक्ट रहेगा वो आपका डेवलपमेंट ऑफ एडवांस आपका कंपोजिट प्रेशर का रहेगा। यहाँ पे प्रोजेक्ट असिस्टेंट की वैकेंसी रहेगी, थ्री इयर्स का डिप्लोमा यहाँ पे मैकेनिकल इंजीनियरिंग में होना चाहिए। उसके साथ में आपका कैड कैम का आपको नॉलेज होना चाहिए एंड अगर आपके पास एक्सपीरियंस है थ्री डी प्रिंटिंग का तो आपको यहाँ पे प्रेफर किया जाएगा। इसके लिए फिफ्टी आपकी यहाँ पे मैक्सिमम एज रखी गई है, ट्वेंटी थाउजेंड आपको सैलरी दी जाएगी per month plus H R A. उसके अलावा थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो आपको इंक्रीमेंट आपका यहाँ पे फिफ्टीन परसेंट आपका इंक्रीमेंट रहेगा। नेक्स्ट बात करें नेक्स्ट प्रोजेक्ट की, जो कि आपका प्रोजेक्ट नंबर आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे प्रोजेक्ट असिस्टेंट की वन वैकेंसी रहेगी। डिप्लोमा आपका मैकेनिकल इंजीनियरिंग में होना चाहिए, केमिकल इंजीनियरिंग में अगर आपने कर रखा है अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर भी आपको सैलरी सेम रहेगी। नेक्स्ट जो आपका प्रोजेक्ट रहेगा वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, वन वैकेंसी रहेगी। मास्टर डिग्री इसके लिए भी आपकी होनी चाहिए। उसके अलावा अगर आपने master degree geology applied geology में कर रखी है, रिमूव साइंसिंग में कर रखी है, उसके अलावा आपका जीआईएस में कर रखी है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ट्वेंटी सेवन यहाँ पे मैक्सिमम एज रखी गई है।
सॉरी यहाँ पे अप टू 27 मई 2021 तक आपको यहाँ पे टेन्योर पर रखा जाएगा। 35 यहाँ पे एज रहेगी, बाकी सैलरी यहाँ पे क्लियर रहेगी जो कि आप 31,000 प्लस एच आर ए देख रहे हैं। ये GATE and U G C NET वालों के लिए रहेगा। 25,000 जो रहेगी वो अदर कैंडिडेट के लिए रहेगी। जो नेक्स्ट आपकी यहाँ पे वैकेंसी रहेगी वो आप यहाँ पे प्रोजेक्ट एसोसिएट वन की देख सकते हैं। एम एल पी आपका 204 यहाँ पे प्रोजेक्ट नंबर रहेगा। मास्टर डिग्री इलेक्ट्रॉनिक्स में यहाँ पर आपकी होनी चाहिए। थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 तक आपका यहाँ पे प्रोजेक्ट रहेगा एंड 35 आपकी एज रहेगी। सैलरी यहाँ पे भी आपको सेम दी गई है। उसके अलावा नेक्स्ट हम बात करें तो ऑल इंडिया से आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एंड बात करें यहाँ पे बाकी डिटेल के लिए तो यहाँ पे सारे डिटेल आपको मेंशन की गई हैं जिसमें कि आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। एंड यहाँ पे रिजर्वेशन जो दी जाएगी वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। S C S T O B C candidate के लिए यहाँ पे रिजर्वेशन का आपको बताया गया है। एंड बाकी का हम यहाँ पे बात करें तो जो भी आपका यहाँ पे डिटेल्स रहेगा डेट ऑफ इंटरव्यू का वो आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एज आपका डेट ऑफ इंटरव्यू जो रहेगा वो आपको इंटीमेट कर दिया जाएगा, बाई मेल या बाय पोस्ट आपको जो वो बता दिया जाएगा। बात करें मोड ऑफ सिलेक्शन की तो मोड ऑफ सिलेक्शन जो आपका रहेगा वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपका इंटरव्यू के बेसिस पे रहेगा। इंटरव्यू के बेसिस पर आपकी यहाँ पे सिलेक्शन की जाएगी। उसके साथ साथ मैं यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बाकी डिटेल आपको यहाँ पे मेंशन की गई है। और यहाँ पे जो स्टार्टिंग डेट रहेगी 22/9/2021 रहेगी, लास्ट डेट यहाँ पे 29/9/2021 रहेगी। और बहुत ही कम टाइम बचा है फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, तो जल्दी से जल्दी कैंडिडेट अप्लाई कर लें। जो भी कैंडिडेट एलिजिबल होंगे फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, ऑनलाइन मोड से आपको अप्लाई करना है, ऑफलाइन मोड से आपका अप्लाई करने का मोड नहीं रहेगा, ऑनलाइन मोड से ही रहेगा। 29/9/2021 इसकी लास्ट डेट रहेगी फॉर्म को अप्लाई करने की। अप्लाई करने के लिए आपको उनकी ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू फॉर्म को अप्लाई करना पड़ेगा। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से जाके आप डायरेक्टली फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए कोई भी आपकी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं रहेगी, विदाउट एप्लीकेशन फ़ीस आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। एंड यहाँ पे बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू आप फॉर्म को अप्लाई कर लें। इसका लिंक आपको दे दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से डायरेक्टली फॉर्म को भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा ये सारा आपको पीडीएफ मेरे टेलीग्राम ग्रुप जीके वाई दिनेश पे मिल जाएगा, वहाँ पर आप इसको पढ़ सकते हैं। जो भी आपको डिटेल्स चाहिए होंगी वो वहाँ पर आपको मिल जाएंगी। इसके रिगार्डिंग में ये सारा पीडीएफ वहाँ पे आपको डाल दूंगा, इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। डायरेक्टली आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं जीके वाई दिनेश सर। वहाँ पर आपको डेली करंट अफेयर के क्वेश्चंस बताए जाते हैं। उसके अलावा डेली आपको नोटिफिकेशन वहाँ पर प्रोवाइड की जाती हैं जॉब के रिगार्डिंग में। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, और वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye, take care.